तो दोस्तों welcome है आपका Fantasy Expert News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में हम लोग मैच कवर करने जा रहे हैं South Africa T twenty league का सेकंड नंबर मैच, जो कि Durban Super Giants versus Johannesburg Super Kings के बीच में होने वाला है, जो कि Kingsmead और Durban के होम ग्राउंड पर यह मैच खेला जाएगा। तो हम लोग कंप्लीट एनालिसिस देखेंगे और बनाएंगे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की टीम। लेकिन आपको जो मैं तीन प्लेयर्स बताने वाला हूं उनको आपको अपनी टीम में रखना है, प्लस उनको ड्रॉप नहीं करना है। देखो काफ़ी ऐसे प्लेयर्स हैं जिनके बारे में आप जानते हैं, तो उनके मैं आपको स्टेट्स नहीं भी बताऊंगा तो भी आप अपनी टीम में पिक करेंगे। लेकिन कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं ना जिनके बारे में आप लोग नहीं जानते हैं और उनके स्टेट्स आपको जानना ज़रूरी है। प्लस ये वेन्यू कैसा है, हाई स्कोरिंग वेन्यू है या लो स्कोरिंग वेन्यू है, वो भी हमें जानना यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए टीम्स हम लोग क्रिएट करेंगे, उससे पहले जो मेन बेस हमें ध्यान रखना होता है ना, वो हम लोग ध्यान देते हैं। कौन से बॉलर डेथ में करेंगे, कौन से बॉलर जो हैं वो पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे, वो हम लोग देख लेते हैं। कल ये मैच खेला जाएगा, कितनी बजे होगा? साढ़े नौ बजे वही रात को। लेकिन आपको मैं इसके रूल्स एक बार बता दूंगा। साढ़े जैसे नौ बजे ये मैच स्टार्ट होगा, Kingsmead Durban के अंदर ये मैच होने वाला है। मैं एक बार इसके बेसिक रूल बता देता हूँ, शायद आपको पता नहीं होंगे, लेकिन ये जानना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। देखो हर टीम को क्या करना पड़ेगा, टॉस से पहले तेरह मेंबर का स्क्वाड अनाउंसमेंट करना होगा, ठीक है। तेरह मेंबर टॉस से पहले, यानी हो सकता है वो आधे घंटे पहले भी अनाउंसमेंट कर दें, ठीक है, या एक घंटे पहले भी अनाउंसमेंट कर दें। उससे ज़्यादा पहले नहीं होगा, क्योंकि होना होता तो अब तक हो चुका था, हो चुका होता। लेकिन आपको मैं बता देता हूँ थर्टीन प्लेयर का स्क्वाड अनाउंस करना ज़रूरी है। फिर टॉस के बाद आप उनमें से इलेवन प्लेयर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको जो Playing 11 बताऊंगा ना, वो एक्चुअली प्लेइंग थर्टीन में आपको बताने वाला हूँ कि प्लेइंग थर्टीन कौन सी हो सकती है। फाइनल Playing 11 भी है और थर्टीन प्लेयर यानी दो प्लेयर एक्स्ट्रा बताऊँगा कि वो भी Playing 11 में बन सकते हैं। बाकी आपके सामने है, आप लोग ये देख सकते हैं रूल्स को, स्क्रीनशॉट लेके पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा कुछ नहीं है। हमें तो मेन Playing 11 से काम है और किसी से नहीं। हम जल्दी से एक बार Playing 11 देखते हैं, उसके बाद में सबसे पहले टीम न्यूज़ देख लेते हैं। चलो सबसे पहले दिलशान मधुशंका है जो अभी रिसेंटली खेल रहे हैं, आज ही खेल रहे हैं, यानी आसाम में जो मैच चल रहा है ओडीआई वहाँ पर ही खेल रहे हैं, तो ये नहीं खेलने वाले जब तक श्रीलंका टूर पे है इंडिया के। क्विंटन डिकॉक लीड करेंगे Durban Super Giants को, पहले खेलते थे लखनऊ सुपर जायंट्स के लिए, अभी यहाँ पर खेल रहे हैं Quinton de Kock Durban Super Giants के लिए। जोबर्ग सुपर किंग्स की तरफ से हैरी ब्रुक ने क्या हुआ है, विड्रॉ ले लिया है, ईसीबी की तरफ से विड्रॉ हो चुका है, तो वो नहीं खेलने वाले हैं इस एडिशन में। महेश तीक्षणा भी अवेलेबल नहीं है क्योंकि वो भी इंडिया में गए हुए हैं, फाफ डुप्लेसिस कैप्टनसी करने वाले हैं इस टीम की। बात करते हैं कि आप प्रोबेबल Playing 11 रहेगी, यानी एक्चुअली मैं Playing थर्टीन आपको बता देता हूँ क्या रहेगी। देखते तो ये तो रहेंगे ग्यारह प्लेयर, लेकिन इसके बाद अगर कोई प्लेयर आ सकता है इसमें से तो वो प्लेयर हो सकता है कौन सा, सबसे पहला प्लेयर होगा या तो एक तो विकेट, जैसे विकेट कीपर में इनके पास में चार्ल्स भी अवेलेबल है, क्विंटन डिकॉक भी है, ठीक है, दो ऑप्शन इनके पास में अवेलेबल है। तो मैथ्यू ब्रिडजी का तो यहाँ पर चांसेस काफ़ी कम लगते हैं मुझे कि वो खेल पाएंगे। तो यहाँ पर एक हो सकता है कि टीम एक एक्स्ट्रा बॉलर के साथ में चले जाए एक्सपीरियंस के साइड, वो है हार्डस विल्जन, इनके साथ में टीम जो है वो जा सकती है। ये हमारे ट्वेल्थ नंबर प्लेयर है और थर्टीन नंबर प्लेयर जो वो हो सकते हैं वो यहाँ पर अकीला धनंजय भी हो सकते हैं या फिर वो सीमन हार्मर भी हो सकते हैं। बैट्समैन की तरफ जाएगी तो सीमन हार्मर, और अगर ओवरसीज़ के साथ जाती है तो वो अकीला धनंजय हो सकते हैं। किसी जैसे चांसेस कम है अकीला धनंजय अगर टीम चार्ल्स के साथ न जाके ब्रिट्जी के साथ में अगर जा रही है या फिर सीमन हार्मन के साथ में जा रही है तो ठीक है। तो थर्टीन प्लेयर कौन से हो सकते हैं, ये दो प्लेयर जो मुझे लगे हैं, ये हार्डस विल्जन और अकीला धनंजय, ये थर्टीन हो सकती है। और प्लेइंग इलेवन जो मैंने आपको यहाँ बताई ये होनी चाहिए most probably. Quinton de Kock and Johnson Charles open करेंगे। काइल मेयर्स, क्रिस्टियन जोंका जो कि मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, हेनरिक क्लासन, वियान मल्डर हैं, Jason Holder, Dwaine Pretorius, Keshav Maharaj, Prenelan Subrayen और रिस टॉपली। इसमें से लगभग सारे प्लेयर्स को आप लोग जानते हैं, जिसके बारे में नहीं जानते होंगे उसमें है क्रिस्टियन जोंकर के बारे में, वियान मल्डर के बारे में आप काफ़ी कम जानते होंगे, सुब्रायन के बारे में आप कम जानते होंगे। इन तीनों का हम लोग प्लेयर स्टेट्स नीचे देखने वाले हैं। फिर पावर प्ले में कौन बॉलिंग करेगा, यहाँ से Reece Topley and Dwaine Pretorius. ये इस सेक्शन का मतलब क्या है, अगर आप लोग एक नए यूज़र हैं ना तो आपको पता नहीं चलेगा क्या बकबक हो रही है, लेकिन ये सेक्शन आपको काफ़ी हेल्प करता है जब आप लोग फैंटेसी टीम क्रिएट करते हैं, क्योंकि प्रोबेबिलिटी पावर प्ले और डेथ यानी स्लग ओवर्स में जो बॉलर बॉलिंग करते हैं उनके विकेट्स लेने की प्रोबेबिलिटी हायर होती है। इसीलिए हम लोग स्मॉल लीग जब भी खेलते हैं ना, टू थ्री फोर मेंबर्स वाला कॉन्टेस्ट, तब ये हम लोग स्ट्रेटजी यूज़ करते हैं। तो रीस टॉपली हमारी टीम में मस्ट पिक रहेंगे। ड्वेन प्रिटोरियस जो कि अभी रिसेंटली इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट ले चुके हैं, प्लस यहाँ से जैसन होल्डर, ये तीनों हमारी टीम में आपको मिलेंगे। जॉबर्ग सुपर किंग्स की तरफ से यहाँ से Reeza Hendricks and Janneman Malan open करेंगे। फाफ डुप्लेसी जो कि टीम की तरफ से कैप्टनसी कर रहे हैं, लियोस ड्यूप्ले जो कि ओवरसीज प्लेयर है, काइले वर्नियन विकेट कीपिंग करेंगे, लेविस ग्रेगरी है, रोमारियो शेपर्ड है, आरोन फंगीसो है, लिजार्ड विलियम्स, अल्जारी जोसेफ और नरेंद्र बर्जूर आपको देखने को मिलेंगे प्लेइंग इलेवन में। ये प्लेइंग इलेवन रह सकती है। अब क्या चेंजेस पॉसिबल है, देखो बॉलिंग में, बॉलिंग डिपार्टमेंट में ओवरसीज सेक्शन में तो मुझे नहीं लगता कोई चेंजेस होने चाहिए। ग्रेगरी इनके पास में पार्ट टाइम ऑप्शन है, प्लस बैटिंग बैकअप भी देते हैं, ऑलराउंडर है, तो मुझे नहीं लगता कोई चेंजेस होना चाहिए। अगर कोई चेंजेस बहुत फोर्सली होता है, यानी प्लेइंग थर्टीन की मैं बात करूँ तो डोनोवन फेरारिया जो कि पार्ट टाइम गेंदबाजी भी करते हैं, विकेट कीपर वैसे ऑफिशियली करते हैं, लेकिन जो C S A T twenty leagues होती है उसके अंदर ये एज अ ऑलराउंडर टीम खेल लेते हैं। तो एक ये प्लेयर है और यहाँ से जॉर्ज गार्टन है, ठीक है। ये दो प्लेयर जो मुझे लग रहे हैं कि ये प्लेइंग थर्टीन के अंदर रहने वाले हैं। बाकी जो एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन रहेगी वो यही रहने वाली है। पावर प्ले में कौन बॉलिंग करेगा, अल्जारी जोसेफ और शेफर्ड, ये जो है एक्सपेक्टेड है कि बॉलिंग करने चाहिए, साथ में लिजार्ड विलियम्स के। और डेथ में तो यहाँ पर रोमारियो शेफर्ड और अल्जारी जोसेफ की प्रोबेबिलिटी का काफ़ी हाई है कि यही करने वाले हैं।
इनकी तरफ से जिन प्लेयर के बारे में आपको नहीं पता होगा मैं उसके बारे में बता दूं। देखो सबसे पहले नरेंद्र बर्जर का स्टेट्स में बताऊंगा, लीज डुप्लोय के बारे में मैं बताऊंगा कि इनका स्टेट्स कैसा है। आरोन फंगीसो एक्सपीरियंस प्लेयर है, पहले खेलते थे साउथ अफ्रीका टीम के लिए, अभी फ़िलहाल काफ़ी टाइम से बाहर चल रहे हैं, इनके बारे में आपको पता नहीं होगा। काइले वेल्डियन के बारे में काफ़ी लोगों को उतना पता नहीं होगा, बहुत कम खेलते हैं इंटरनेशनल टीम्स के साथ में। तो इन प्लेयर्स के जल्दी से जो ऊपर मैंने बताया उनके बारे में भी स्टेट्स में जल्दी से बता देता हूँ। देखो देखो यहाँ से तो आपको स्क्रीनशॉट लेंगे तो आपको पता चल जाएगा। जॉनसन चार्ल्स है, काइले मेलर्स है, क्रिश्चियन जोंकर है, बहुत ही अच्छे बैट्समैन है मिडिल ऑर्डर के और रेगुलरली स्कोर करते हैं। वेन्यू के ऊपर सबसे बेस्ट स्कोर है यहाँ पर क्विंटन डिको का पूरे स्क्वाड के अंदर, Durban का हो चाहे जॉबर्ग का हो, दोनों ही स्क्वाड को मिला के सबसे बेस्ट एवरेज है थर्टी नाइन का। इनका ही एवरेज यानी स्कोर भी किया साथ में। एवरेज तो आपको वन हंड्रेड प्लस वाले भी दिखेंगे, लेकिन जिसका सबसे बेस्ट है मुझे वही लगे हैं। मिडिल ऑर्डर में अगर कोई बैट्समैन एक टारगेट करते हैं, जब भी आप लोग जीएल टारगेट करते हैं तो आपको एक ध्यान रखना होता है, एक पॉइंट कि आप लोग मिडिल ऑर्डर के बैटर्स को एक प्लेयर तो आपको अपनी टीम में इंक्लूड करना ही होता है। तो मैंने क्रिश्चियन जोंकर को सबसे फर्स्ट पोजीशन पर रखूँगा अगर ग्रैंड लीग का मिडिल ग्रैंड लीग की टीम क्रिएट कर रहा हूँ और मिडिल ऑर्डर का कोई प्लेयर पिक कर रहा हूँ तो। बाकी मल्डर के बारे में पार्ट टाइम गेंदबाजी कर लेते हैं, प्लस क्या है बैटिंग बैकअप भी देते हैं, ये बैटिंग अच्छी कर लेते हैं और पार्ट टाइम गेंदबाजी भी करते हैं। वेन्यू पर सिक्स मैचेस में वन थर्टी रन किया, काफ़ी बार नोट आउट्स गए हैं। वन थर्टी का एवरेज हो सकता है यहाँ पर ये गलत भी मेंशन हो, क्योंकि सिक्स मैचेस में ऐसा तो ही नहीं सारे मैचेस में नॉट आउट गए हों, तो ये थोड़ा गलत हो सकता है। सिक्स मैचेस में four wickets plus one thirty run किए। लिस्टर क्रिकेट में बहुत अच्छा प्ले किया है इन्होंने और नोट आउट्स भी काफ़ी गए हैं, प्लस बॉलिंग भी करते हैं, तो बहुत अच्छे की प्लेयर रहेंगे जीएल के लिए। तो जीएल के लिए आप लोग इसको अपनी टीम में रख सकते हैं। बाकी जैसन होल्डर, ड्वेन प्रिटोरियस दोनों हमारी टीम में रहेंगे। केशव महाराजा जो कि लीडिंग विकेट टेकर है इस वेन्यू के ऊपर ट्वेंटी एटीन से लेकर ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक बहुत ही अच्छे विकेट्स इन्होंने निकाले। ऑलमोस्ट आप एट मैचेस के अंदर नाइन विकेट्स इन्होंने निकाले हुए हैं। सेकंड पोजीशन पर है इस वेन्यू के ऊपर, तो ये बहुत ही आपके लिए की प्लेयर रहने वाले हैं। ट्वेंटी एटीन से लेके मैं कब की बात कर रहा हूँ ये ध्यान रखिएगा, ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक की बात यहाँ से मैं कर रहा हूँ। फोर्टी टू विकेट्स फोर्टी थ्री मैचेस में और करंट फॉर्म भी अच्छा ही है इनका। फर्स्ट क्लास क्रिकेट देखिए, टेस्ट क्रिकेट में अच्छा ही किया, विद द बैट भी कंट्रीब्यूट कर लेते हैं तो अच्छी पिक होंगे। सुब्रायन की हम लोग बात करते हैं, उतने विकेट टेकर नहीं है, जीएल के ही पिक होंगे, किसी एक या दो टीम में ट्राई कर सकते हैं। अकॉर्डिंग टू बैटिंग स्टाइल आप लोग प्रीफर कर सकते हैं, बाकी मैं अपनी टीम में नहीं रखूँगा। रिस टॉपली है, इनका बात आप लोग ध्यान रखिएगा। सिमन हार्मर है, ऊपर बैटिंग करते हैं प्लस थोड़ा बहुत सॉरी बॉलिंग करते हैं, ये मैंने ऊपर भी गलत मेंशन कर दिया। सिमन हार्मर है जो कि बॉलर है, ऑफ ब्रेक गेंदबाजी करते हैं। अकेला धनंजय के साथ में मैंने बताया था कि ये इन दोनों में से कोई एक जो है वो खेल सकता है। कीमो पॉल, हार्डस विलजोइन, अब देखते हैं इनमें से किसको जगह मिलती है। मुझे तो यही लग रहा है कि हार्डस विलजोइन को कहीं जगह मिल जाए प्लेइंग थर्टीन के अंदर, बाकी ये अनअवेलेबल है। जोबर्ग सुपर किंग्स की तरफ से बात करते हैं। रीजा हेंड्रिक्स, जानेमन मलन के बारे में सभी को पता है। फैफ डुप्लेसिस को भी, फैफ डुप्लेसिस को सभी जानते हैं। ल्यूस डुप्लो है, इनके बारे में कोई नहीं जानता है। नाइन्टी सिक्स मैचेस डोमेस्टिक क्रिकेट में खेले, थर्टी वन के आसपास का एवरेज है और टी ट्वेंटी के टी ट्वेंटी क्रिकेट के अंदर अगर इतना एवरेज है तो बहुत ही अच्छा प्लेयर है। नंबर फोर पर बैटिंग करना चाहिए। वैसे डोमेस्टिक क्रिकेट में कभी कभी ओपन भी करते हैं, कभी कभी क्या बहुत टाइम इन्होंने ओपन भी किया हुआ है, लेकिन यहाँ पर जगह नहीं बन पा रही ओपनिंग पेयर में। हो सकता है आपको फर्स्ट डाउन भी मेंशन होते हुए दिख जाए, लेकिन फाइव डुप्लेसिस भी हैं फिर, इसीलिए मैंने इनको रखा है सेकंड डाउन प्लेयर में। काइले वर्नियन अटैकिंग प्लेयर है, जैसे कि हमारा हेनरिक क्लासेन है वैसे ही ये भी है, अटैकिंग प्लेयर है, रख सकते हैं आप लोग, ये आपकी चॉइस है, आप रखना चाहिए या नहीं। मैं इनको अपनी टीम में प्रीफर कर सकता हूँ, स्पेशली जब जीएल के टीम बनेंगे तो मैं अपनी टीम में काफ़ी टीम्स में इनको रखने वाला हूँ। रोमारियो शेफर्ड रखने ही है क्योंकि डेथ में गेंदबाजी करेंगे, प्लस पावर प्ले में अच्छी बॉलिंग कर लेते हैं। फंगीसो जीएल के पिक रहेंगे, Alzarri Joseph must pick, Nandre Burger, Lizaad Williams दोनों में से कोई एक। तो यहाँ से अगर लेफ्ट आर्म मीडियम फास्ट लेना चाह रहे हैं तो आप बर्जर को पिक कर सकते हैं। लिजार्ड विलियम्स आपके लिए एक की प्लेयर हो सकते हैं क्योंकि डेथ में गेंदबाजी बंदा करने वाला है और वेन्यू पर भी फाइव मैचेस में सेवन विकेट्स लिए तो स्पेशल पिक हो सकते हैं। प्लेयर बैटल आपको फॉलो, देखो मैं एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग इसका, यहाँ से अगर आपको कोई प्लेयर के स्टेट्स देखने हैं तो ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सिबोटो से लेके नेल ब्रांड तक। मैचअप्स में कोई खास मैचअप्स नहीं है, स्पेशली यहाँ से है मेन तो कि Kyle Mayers versus Romario Shepherd two times out किया है, बहुत अच्छा प्ले किया है, लेकिन टू टाइम्स आउट भी किया है। इन्होंने कहाँ पर लिए होंगे, ये सीपीएल में खेलते हैं वहाँ पर ही इनको आउट किया होगा, तो सीपीएल का ही डेटा समझ लीजिए इसको। फिर उसके बाद में जेसन होल्डर वर्सेस शेफर्ड है, तो शेफर्ड आपके लिए की प्लेयर है, आपको अपनी टीम से ड्रॉप नहीं करना है रोमारियो शेफर्ड, ठीक है। यहाँ पर बात करते हैं जॉन्सबर्ग सुपर किंग्स के बैटर्स की और Durban के बॉलर्स की, तो आपको प्लेयर बैटल यही देखने को मिलेगा, फैफ डुप्लेसिस और इनका ये कहाँ, ये प्लेयर बैटल कहाँ पर हो सकती है, एक तो आईपीएल में प्लस एक सीपीएल में, दोनों में आपको ये प्लेयर बैटल देखने को मिल सकती है और यहाँ भी आपको देखने को मिलेगी। तो ये की प्लेयर है। अगर फाफ डुप्लेसिस को छोड़ना चाहते हैं जीएल के अंदर, देन आपके पास में जेसन होल्डर मस्ट है, होने ही चाहिए। ये रिस्क लेने वाली बात है कि जो रिस्क ले सकता है प्लेयर बैटल को देख के वो लोग ऐसे टीम्स क्रिएट कर सकते हैं। अब यार मैं आपको सबसे पहले तो विनिंग बताना ही भूल गया कि कैसे विनिंग हम लोग कर रहे हैं। यहाँ पर लास्ट गेम अभी तो आज का तो कंप्लीट नहीं हुआ है, आज का देखते हैं कैसा रिजल्ट जाएगा, लेकिन मैं आपको रिजल्ट अपने बता देता हूँ कैसे रिजल्ट जो है वो जा रहे हैं। यहाँ ऊपर देखेंगे कितना हमने अमाउंट विन किया, तिरसठ हज़ार सात सौ पचपन का इन्वेस्टमेंट था, एक लाख तेईस हज़ार पाँच सौ पचास हमने विन किए हैं। और ज़्यादातर मैं तीन मेंबर्स कॉन्टेस्ट खेलना पसंद करता हूँ, आपसे भी कहूँगा थ्री मेंबर्स वाला कॉन्टेस्ट खेलेंगे तो आप प्रॉफिट में रहेंगे। अब ये मैं ड्रीम इलेवन पे इन्वेस्ट नहीं किया है, ये मैंने खेला है फैंटाफिट पे। फैंटाफिट पे आप लोग भी खेल सकते हैं, Telegram से अगर मेरे जोड़ेंगे तो लिंक भी मिल जाएगा और आपको टीम्स भी मिल जाएगी। तो Fantasy Expert News का ये Telegram का यूज़र नेम है, सर्च कर सकते हैं। आपको कमेंट में भी नंबर, कमेंट में भी लिंक मिल जाएगा मेरा, फर्स्ट जो कमेंट रहेगा उसमें, और जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन है उसके अंदर भी आपको लिंक मिल जाएगा मेरे चैनल का Telegram के, ठीक है। बात कर लेते हैं अब टीम्स फॉर्मेशन की, कैसे टीम्स फॉर्मेशन होगी। सबसे पहला काम आपको कुछ भी, कभी भी आप लोग फैंटेसी टीम क्रिएट करना, आपका सबसे पहला काम होता है क्या है, ये देखो टिप्स कोई नहीं शेयर करके मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले पास में आपके पास में जो Playing 11 होती है ना, उसको आपको देखना है कि जो अनाउंस हुए वो बैटिंग ऑर्डर में है या नहीं है। ये स्टेप्स बता रहा हूँ। सबसे मेन काम होता है कि बैटिंग ऑर्डर में आपको देखना कि बैटिंग ऑर्डर में है या नहीं। सेकंड काम आपका क्या रहता है कि आपको ये देखना है अकॉर्डिंग टू प्लेइंग स्टाइल आपको फाइंड करने हैं, प्लेयर स्टाइल्स आपको फाइंड करनी है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, प्लेयर स्टाइल्स फाइंड कर लो ताकि उसके अकॉर्डिंग हम लोग बॉलर चॉइस कर सकें। अगर सिक्स्थ और सेवन्थ बॉलिंग का ऑप्शन है ना, तो हम लोग इनके अकॉर्डिंग हम लोग ले सकते हैं कि उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है बॉलिंग करने की। तो प्लेयर स्टाइल किसको कहते हैं, आप लोग को डिवाइड कर लेना है टॉप फाइव को लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन में और राइट हैंडेड बैट्समैन में, ठीक है। ये आपको डिसाइड करना है टॉप फाइव के अंदर कितने लेफ्ट हैंडेड है और कितने राइट हैंडेड है। इसी के अकॉर्डिंग हम लोग बॉलिंग को पिक करते हैं अपोनेंट टीम से। उसके बाद में ये दो से हो गए, ये हो गए प्लेयर स्टाइल, बैटिंग ऑर्डर होगी आपकी। उसके बाद में आता है हमारा कि पावर प्ले में कौन बॉलिंग कर रहा है और डेथ में कौन बॉलिंग कर रहा है। ये दो की में की रहते हैं। ये तीन काम हो गए। तीन काम के बाद में आपके लिए काफ़ी ईजी हो जाती है टीम क्रिएट करना, ठीक है। फिर एक चीज़ और आपको देखना है कि फर्स्ट इनिंग में कौन सी टीम बैट कर रही है और सेकंड इनिंग में कौन सी टीम बैट कर रही है, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करते हैं, हम डिवाइड करते हैं कि हमें पेसर्स ज़्यादा रखने हैं या स्पिनर्स ज़्यादा रखने हैं किस टीम से, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल बेस्ट टीम जो बैलेंस टीम बनाएंगे, हमने आपको ये चीज़ नहीं बताई, मैं एक बार वेन्यू के बारे में थोड़ा सा डिटेल बता देता हूँ ताकि आपको पता रहे कि आपको हाई जैसे बैटिंग फ्रेंडली टीम रखनी है या बॉलिंग फ्रेंडली टीम रखनी है। तो इसके लिए हमें Durban का विकेट देखना पड़ेगा कैसा है। जनरली यहाँ पर होता क्या है, टॉस जीतो और पहले बैटिंग करो और मैच को जीत लो, यही रहता है। 2018 के बाद से आप लोग देखेंगे तो स्कोर्स जो है वो बड़ा ही है यहाँ पर, यानी जो एवरेज टोटल है वो एट के अराउंड गया है, रन्स पर ओवर जो है एट के अराउंड गया है, लेकिन ओवरऑल देखेंगे ना तो सेवन पॉइंट ज़ीरो नाइन का यहाँ पर रहा है। लेकिन एक चीज़ और है कि ये फ्रेश विकेट रहेगा तो थोड़ा सा एडवांटेज रहेगा बैट्समैन को प्लस बॉलर्स को, बॉलर्स में भी पेस बॉलर्स को ज़्यादा एडवांटेज रहेगा। तो अपनी टीम में ट्राई कीजिएगा पेसर्स को अपनी टीम में ज़्यादा से ज़्यादा इंक्लूड करें। ओवरऑल भी देखेंगे लास्ट के फाइव मैचेस में तो पेसर्स ने ही विकेट्स ज़्यादा निकाले हैं, तो पेसर्स आपके लिए की प्लेयर रहने वाले हैं, ठीक है। ये बात आपको मैंने बता दी है। अब मैं चलता हूँ अपनी टीम फॉर्मेशंस की तरफ। देखो रिस टॉपली डेथ में गेंदबाजी करेंगे तो इनको हमें अपनी टीम में रखना ही चाहिए। अल्ज़ारी जोसेफ भी डेथ में करेंगे तो इनको भी हमें अपनी टीम में रखना चाहिए ही चाहिए। फिर यहाँ से आपके पास में ऑप्शन है लिजार्ड विलियम्स का है और फिर यहाँ से प्रेंडल सुब्रायन का है जो कि स्पिन गेंदबाजी करते हैं, उतने विकेट टेकर नहीं है, लेकिन लिजार्ड विलियम्स हो गए हमारे पास में। और यहाँ से जॉर्ज गार्टन अगर खेलते तो इनको आप लोग पिक कर सकते हैं। अभी सेफ साइड के लिए मैं केशव महाराज के साथ, क्योंकि दोनों एडवांटेज है, बंदा बैटिंग कर सकता है और बॉलिंग भी करेगा, ठीक है, पूरे चार ओवर। तो सेकंड इनिंग में तो इंपॉर्टेंट है ही है, क्योंकि फर्स्ट इनिंग में बैटिंग आएगी तो बैटिंग भी करेगा प्लस बॉलिंग भी, तो इंपॉर्टेंट है ही है। तो ये तीन प्लेयर मैं रख रहा हूँ। अगर गार्टन खेलते हैं तो फोर्थ प्लेयर के रूप में मैं गार्टन को अपनी टीम में बैक कर सकता हूँ या फिर लिजार्ड विलियम्स, बाकी कोई भी प्लेयर्स को मैं नहीं देखने वाला हूँ।
जैसन होल्डर हमारी टीम में रहेंगे, रोमारियो शेफर्ड, ये दोनों को ड्रॉप करना ही नहीं है, ठीक है। ये आपके लिए मस्ट है पिक बॉलर है, कभी भी बड़े विकेट्स ले सकते हैं, इवन बैटिंग से भी पॉइंट दे सकते हैं। तो ये दोनों हमारी टीम में रहेंगे। थर्ड प्लेयर रहेंगे हमारे ड्वेन प्रिटोरियस। अब जो ग्रैंड लीग के पिक्स है मैं आपको आगे बताऊंगा, ये फिलहाल मैं स्मॉल लीग का टीम बना रहा हूँ। फाइव डुप्लेसिस हो गए, रीजा हेंड्रिक्स है, दोनों ही इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, आपको ड्रॉप नहीं करना चाहिए। इवन आपको तीनों प्लेयर नहीं ड्रॉप करने चाहिए, यानेमन मलन, रीजा हेंड्रिक्स और फाइव डुप्लेसिस। मान लीजिए आपने, जैसा आज मैंने गिल के ऊपर रिस्क ले लिया था उनको ड्रॉप करके, अगर वैसा यहाँ पर हुआ कि हेंड्रिक्स को मैंने लिया और हेंड्रिक्स फ्लॉप हो गया और मलन ने अच्छा कर दिया, तो ये तीनों प्लेयर आपकी टीम में होने चाहिए। थर्ड प्लेयर की चॉइस काइले मेयर्स और Charles and Lees du Plooy, Christian Jonker, इन चारों में से कोई एक प्लेयर आपका सिलेक्शन में रहेगा, किसी एक को आपको अपनी टीम में रखना चाहिए, ठीक है। स्मॉल लीग की बात करूँ, स्मॉल लीग में कौन सेफ होंगे? मेयर्स, क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों का एडवांटेज रहता है। अगर आप लोग, मैंने जो बताई स्ट्रेटजी, अगर मिडिल ऑर्डर का कोई प्लेयर ले रहे हैं ग्रैंड लीग के अंदर तो क्रिस्टन जोंकर से बेटर कोई प्लेयर नहीं होगा, इनको आप लोग अपनी टीम में बैक कर सकते हैं। बाकी विकेट कीपर सेक्शन से मैं यहाँ पर ले रहा हूँ क्विंटन डिकॉक को। आप अगर बिल्कुल ही सेफ खेल रहे हैं तो काइले मेयर्स को ड्रॉप करके हेनरिक क्लासेन को ले सकते हैं, जो कि विकेट कीपिंग से भी आपको, विकेट कीपिंग तो नहीं करेंगे, एज अ बैटर खेलेंगे तो जीएल में ये रिस्क ले सकते हैं। मैं यहाँ पर काइले मेयर्स को ही रख पिक कर रहा हूँ। तो ये मेरा स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन है। कैप्टन वाइस कैप्टनसी कौन से सबसे बेस्ट होंगे? सबसे बेस्ट है आप लोग क्विंटन डिकॉक, क्योंकि वेन्यू के ऊपर थर्टी का एवरेज है, प्लस जेसन होल्डर और ड्वेन प्रिटोरियस में से कोई एक, तो जेसन होल्डर को मैं प्रेफर करता हूँ क्योंकि पावर प्ले में आके परेशान कर सकते हैं फाइव डुप्लीसीज को भी, तो वहाँ एक आध विकेट निकलने के चांसेस हैं इनके, और डेथ में भी गेंदबाजी कभी कभी कर लेते हैं, तो वो दो एडवांटेज इनके साथ में है। इसीलिए सी वी सी में एक ही टीम से दे रहा हूँ Durban की तरफ से। ये मेरा टीम का कॉम्बिनेशन है जो कि मैंने ऑलरेडी बना के रखा हुआ है, ठीक है। मैं आपको बैक करके मैं आपको जस्ट बना के बताने वाला था कि कैसे टीम बनेगा। तो ये मेरा स्मॉल लीग का टीम बना हुआ है। अब जो बंदे रिस्क रिस्क ले रहे हैं और ग्रैंड लीग खेल रहे हैं, ठीक है, यहाँ से स्ट्रेटजी और स्टार्ट हो रही है ग्रैंड लीग की टीम्स कैसे बनेगी। तो ग्रैंड लीग का सबसे पहला फॉर्मेशन हम लोग बनाएंगे वन साइडेड कॉम्बिनेशन और एक बैलेंस कॉम्बिनेशन, ठीक है। वन साइडेड क्या हुआ, एक team one sided win victory कर रही है, दैट मीन्स कॉम्बिनेशन क्या बनेगा हमारा सेवन फोर का, ठीक है, सेवन फोर का कॉम्बिनेशन। तो फिलहाल हम पहला स्ट्रेटजी यूज़ करें कि Durban जो है वो वन साइडेड विन करेगी Durban, ठीक है, क्विंटन डिकॉक वाली टीम। अब सेवन फोर का कॉम्बिनेशन कैसे रहेगा, Durban के हम लोग क्या करेंगे, पहले बॉलिंग यूनिट फिल करेंगे, यहाँ से दोनों हमने ले लिया, ठीक है। और अगर कोई खेलता है यहाँ से तो कोई इतना अच्छा चॉइस नहीं रहेगा, तो यहाँ से नहीं पिक करेंगे। जैसन होल्डर को मैंने ले लिया, फिर ड्वेन प्रिटोरियस को ले लिया, ठीक है। फिर यहाँ से मैंने क्या किया, बैटिंग सेक्शन फिल कर लिया इनका, यहाँ से मैंने ले लिया क्विंटन डिकॉक, हेनरिक क्लासेन को मैंने रख लिया, तो ये मेरे प्लेयर्स हो गए, ठीक है। ये मैं किसके लिए बना रहा हूँ, Durban के लिए, कि Durban विन करेगा, तो सेवन प्लेयर्स ये मेरे हो गए। अब जो मेजरली प्लेयर्स हैं जिसमें फाफ डुप्लेसिस हैं, फिर यहाँ से रिजा हेंड्रिक्स हैं, ये दोनों को मैंने पिक किया। प्लस बॉलिंग यूनिट से मैंने अलजारी जोसेफ को यहाँ से ले लिया एंड इनकी तरफ से एक रोमारी शेपर्ड ले लिया। ये मेरे जीएल का एक कॉम्बिनेशन हो गया। मलन को आप रोटेट करेंगे किसके प्लेस में, हेंड्रिक्स या फाफ डुप्लेसिस के प्लेस पे आप लोग क्या करेंगे, मलन को, जो जानेमन मलन है उनको आप लोग रोटेट करेंगे, ठीक है। जे मलन इनके प्लेस पे और एक इनके प्लेस पे, बाकी सेम हमारा टीम का कॉम्बिनेशन रहेगा। कैप्टन वाइस कैप्टनसी, अब जीएल खेल रहे हैं तो सेफ सिलेक्शन के साथ में जाएंगे तो उतना बेटर नहीं होगा, उतने अच्छी अर्निंग्स नहीं होगी, थोड़ा सा रिस्क लेना पसंद करेंगे। तो रिस्क लेने के लिए सबसे पहले प्लेयर होंगे left arm fast bowler Durban की तरफ से रिस टॉपली को मैं प्रीफर कर रहा हूँ, क्योंकि पेस को सपोर्ट कर रही है विकेट, तो मैं रिस टॉपली को एज अ वाइस कैप्टन अपनी टीम से सेलेक्ट कर रहा हूँ। प्लस कैप्टनसी का ऑप्शन में मैं क्या कर रहा हूँ कि जैसे कि अब लो टोटल रहा है जोहान्सबर्ग का, तो मैं क्या करूँगा, बैट्समैन की तरफ जाऊँगा। अब बैट्समैन में कोई आपके आपके पास में क्विंटन डिकॉक ही आते हैं सेफ सिलेक्शन में, तो एक टीम में तो आपको क्विंटन डिकॉक को ही कैप्टन करना है, वाइस कैप्टनसी मेरा होगा रीस टॉपली। सेकंड टीम में हम लोग क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं हम लोग कि यहाँ से वो नहीं चले, मान लो नहीं चले, यानी काइले मेयर्स मान लो नहीं चले, तो क्रिश्चियन जोंकर एक मिडिल ऑर्डर के प्लेयर और ये हमारी टीम बन गई, ठीक है। एक मिडिल ऑर्डर का प्लेयर ले लिया। अब मैं क्या कर रहा हूँ कि चले तो हैं, जैसे Durban की तरफ से विकेट्स भी निकले, लेकिन उस जोहान्सबर्ग की तरफ से किसी एक ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, रीजा हेंड्रिक्स जिन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस दिया, बाकी सभी फ्लॉप रहे, तो ये मेरी टीम एक को रीस टॉपली के साथ में। ये मेरी दो टीम्स मैंने आपको बता दी किस तरीके से मैंने बनाई है। ये थी Durban के फेवर में। अब बात करते हैं सीधे ही हम लोग फेवर करते हुए कि जोहान्सबर्ग विन कर रहा है, टॉप टू या टॉप थ्री इनका चेज कर ले रहा है इजीली स्कोर को, और कम टोटल बना है अपोनेंट टीम यानी Durban का। तो उस कंडीशन में जोसेफ हमारी टीम में रहेंगे, रीस टॉपली जो कि पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे तो इनको हमें मस्ट है रखना है। प्लस बैटिंग अब जैसे कि टॉप फ्लॉप हो रही है Durban की, तो बैटिंग आने के चांसेस रहेंगे किसके, पूरी टीम के, तो केशव महाराज भी उसमें मैंने इंक्लूड कर लिए हैं, ठीक है। यहाँ से मैं पिक कर लिया मैंने लिजार्ड विलियम्स को जोहान्सबर्ग की तरफ से। Durban की तरफ से होल्डर है, बैटिंग आ रहा है, शेफर्ड को मैंने अपनी टीम में रख लिया, मैंने रख लिया यहाँ से ड्वेन प्रीटोरियस। चेंजेस कहाँ होंगे, बैटिंग सेक्शन से ही, ये तीनों मेरी चॉइस, एंड मैंने यहाँ से ले लिया क्विंटन डी को। ये मेरा बन गया एक जीएल का कॉम्बिनेशन। अब जीएल में मैंने आपको बताया कि सेवन फोर का ही बना रहे हैं, तो सेवन फोर में वही करूँगा। मैंने क्या किया है कि बैटिंग चेज कर रही है तो फाफ डुप्लेसिस मेरी टीम के कैप्टन, वाइस कैप्टनसी मैं दे सकता हूँ बॉलिंग यूनिट इसी टीम से, या फिर मैं ऑलराउंडर सेलेक्ट कर सकता हूँ इसी टीम से, तो वो हो सकते हैं शेफर्ड, ठीक है। फाफ डुप्लेसिस और शेफर्ड को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टनसी कर दिया है। फिर अगेन फाफ डुप्लेसिस यहाँ से चेज़ कर लिया, जैसे मान लो टॉप टू ने ही चेज़ कर लिया, टॉप थ्री में से दो प्लेयर ने ही चेज़ कर लिया, तो फाफ डुप्लेसिस और रीजा हेंड्रिक्स मेरा सी वी सी, ठीक है। इस तरीके से कॉम्बिनेशन बनेगा। ये तो थे हमारे वन साइडेड विक्ट्री वाले कॉम्बिनेशन। अब और भी कॉम्बिनेशन बनते हैं, देखो किस तरीके से बनेंगे वो वो बनेंगे, एक तो बनेगा बैलेंस कॉम्बिनेशन, ठीक है।
फिर एक बनता है कि मिडिल ऑर्डर के प्लेयर को लेकर उन्हें हमें यानी बॉलिंग डोमिनेटेड टीम कहते हैं जिसको, बॉलिंग डोमिनेटेड टीम यानी जिसमें ज़्यादा बॉलर्स ही होते हैं, कम से कम six to seven proper bowlers होते हैं। कैसे बनेगी सिक्स और seven proper bowlers? Keshav Maharaj, Topley, यहाँ से अलेजारी जोसेफ हमारी टीम में हो गए। फिर यहाँ से जेसन होल्डर, रोमारियो शेफर्ड को हमने अपनी टीम में लिया, प्लस ड्वेन प्रिटोरियस। ये सिक्स बॉलर, एक सेवन्थ ऑप्शन में एक और बॉलर को हम लोग पिक कर लेते हैं। यहाँ से अगर गार्टन खेलते हैं तो ये देखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं आपके लिए, और हार्डेस्ट will join, ठीक है। यहाँ से अभी नहीं खेल रहे हैं, मान लीजिए खेल लिया, ठीक है, मैं जस्ट फॉर एग्जांपल बता रहा हूँ। तो ये सेवन बॉलिंग ऑप्शन पूरे फिल कर लिए। अब टॉप प्लेयर जो है ना उनको पिक कर लिया हमने, हमने ले लिया रीजा हेंड्रिक्स को, हमने ले लिया काइल मेयर्स को, ठीक है। बैटिंग यहाँ विकेट कीपर सेक्शन से कोई एक हम लोग ले रहे हैं, क्विंटन डिकॉक को हर टीम में हमने रखा है। हम लोग हेनरिक क्लासेन की तरफ मूव कर सकते हैं, हम लोग काइले वर्नियन की तरफ मूव कर सकते हैं जो कि काफ़ी कम लोग लेंगे। तो ये हमारा बॉलिंग डोमिनेटेड टीम हमने बनाया है। इसमें हम लोग क्या करेंगे, बॉलर्स की तरफ कैप्टन वाइस कैप्टन से जाएंगे, जिसमें सबसे पहले नंबर पर मैं रखना चाहूँगा यहाँ से ड्वेन प्रिटोरियस को, और सेकेंडरी ऑप्शंस में रखूँगा यहाँ से टॉपली और जोसेफ को, जो कि अच्छे विकेट टेकर बॉलर हैं। तो मैं फ़िलहाल के लिए ड्वेन प्रिटोरियस को कैप्टन कर रहा हूँ। वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन में मैं एक ऑलराउंडर के साथ में जा रहा हूँ, वो है जेसन होल्डर। ये बॉलिंग डोमिनेटेड टीम है, ठीक है, ये देखिए, ठीक है। होपफुली आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गए होंगे कैसे टीम्स बनती हैं, और इन्हीं टीम्स को आप लोग यूज़ करके जीएल में रैंकिंग लगा सकते हैं, विनिंग कर सकते हैं। होपफुली आप लोग फॉलो करेंगे और एक अच्छा अमाउंट इस मैच में विन कर पाएंगे। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you.